भारत के सभी राष्ट्रपतियों की सूची उन्नीस से 2023 भारत के अब तक चुने गए राष्ट्रपतियों की सूची दी गई है, जो कि आपको विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी में मदद करेगी। साथ ही उनसे जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों का विवरण भी दिया गया है। आइए इस लेख के माध्यम से अध्ययन करते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भारत के प्रथम राष्ट्रपति, भारत के एकमात्र राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो कार्यकालों तक राष्ट्रपति पद पर कार्य किया। वो संविधान सभा के अध्यक्ष भी थे और भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के प्रमुख नेता भी थे। उनको उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न दिया गया था। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, भारत के दूसरे राष्ट्रपति। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म 5 सितंबर 1888 को हुआ था और इसी दिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनको उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न दिया गया था। डॉक्टर जाकिर हुसैन, भारत के तीसरे राष्ट्रपति। डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति बने और इनकी मृत्यु पद पर रहते ही हुई थी। तात्कालिक उपराष्ट्रपति वी. वी गिरी को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्लाह 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। ये भारत के सबसे प्रसिद्ध तबला वादक थे। मोहम्मद हिदायतुल्लाह को 2002 में भारत सरकार द्वारा कला के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। इनको भारत में शिक्षा की क्रांति लाने के लिए भी याद किया जाता है। इनके नेतृत्व में राष्ट्रीय मुस्लिम विश्वविद्यालय जामिया मिलिया इस्लामिया स्थापित किया गया था। भारत के चौथे राष्ट्रपति V V Giri. V V Giri Bharat के चौथे राष्ट्रपति थे। इनका पूरा नाम वराहगिरी वेंकट गिरी है। इनके समय में दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी थी। ये पहले भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे थे। 1975 में उनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। भारत के पांचवें राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद। फखरुद्दीन अली अहमद भारत के पांचवें राष्ट्रपति थे। इसके साथ ही ये दूसरे राष्ट्रपति भी थे जिनकी मृत्यु राष्ट्रपति के पद पर ही हो गई थी। बी डी जत्ती को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। नीलम संजीव रेड्डी छठवें राष्ट्रपति भारत के छठे राष्ट्रपति बने और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे हैं। वह भारत के ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्हें राष्ट्रपति के उम्मीदवार होते हुए प्रथम बार विफलता प्राप्त हुई और दूसरी बार उम्मीदवार बनाए जाने के बाद वह राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित हुए थे। सातवें राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह। राष्ट्रपति बनने से पहले वह पंजाब के मुख्यमंत्री और केंद्र में भी मंत्री रहे थे।
भारतीय डाकघर से संबंधी विधेयक पर उन्होंने पॉकेट वीटो का भी प्रयोग किया था। उनके राष्ट्रपति कार्यकाल में बहुत सी घटनाएं घटी, जैसे operation blue star, Indira Gandhi की हत्या और उन्नीस सौ चौरासी में सिख विरोधी दंगा। आठवें राष्ट्रपति थे आर वेंकटरमण। आर वेंकटरमण उन्नीस सौ चौरासी से सतासी तक भारत के उपराष्ट्रपति रहे थे। वो एक भारतीय वकील, स्वतंत्रता संग्रामी और महान राजनेता थे। उन्होंने अपने राष्ट्रपति काल में सर्वाधिक प्रधानमंत्री को उनकी पद की शपथ दिलाई थी। नवे राष्ट्रपति थे डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा। वो अपने राष्ट्रपति पद से पहले भारत के आठवें उपराष्ट्रपति थे। वो 1956 से सड़सठ तक वो कैबिनेट मिनिस्टर भी रहे। इंटरनेशनल बार एसोसिएशन ने उनको लीगल प्रोफेशन में बहु उपलब्धियों के कारण living legend of law award of recognition दिया था। दसवें राष्ट्रपति के आर नारायणन. के आर नारायणन भारत के प्रथम दलित राष्ट्रपति तथा प्रथम मलयाली व्यक्ति थे, जिन्हें देश का सर्वोच्च पद प्राप्त हुआ था। वे लोकसभा चुनाव मतदान करने वाले तथा राज्य की विधानसभा को संबोधित करने वाले पहले राष्ट्रपति थे। ग्यारहवां राष्ट्रपति थे doctor A P J Abdul Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam Bharat के मिसाइल मैन नाम से भी जाने जाते हैं। वह पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने राष्ट्रपति पद को संभाला और भारत के पहले राष्ट्रपति जो सर्वाधिक मतों से जीते थे। उनके निर्देशन में रोहिणी एक उपग्रह, अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों का सफल प्रक्षेपण किया गया था। यहाँ तक कि 1974 एवं उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के परमाणु परीक्षण में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा था। उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। बारहवां राष्ट्रपति थे प्रतिभा सिंह पाटिल। वह राष्ट्रपति बनने से पहले राजस्थान की राज्यपाल रही थी। उन्नीस सौ बासठ से पिचासी तक वह पांच बार महाराष्ट्र की विधानसभा की सदस्य रही और उन्नीस सौ इक्यानवे में लोकसभा के लिए अमरावती से चुनी गई थी। इतना ही नहीं, वह सुखोई विमान उड़ाने वाली पहली महिला राष्ट्रपति भी हैं। तेरहवां राष्ट्रपति थे प्रणब मुखर्जी। प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति चुनाव लड़ने से पहले केंद्र सरकार में वित्त मंत्री के पद पर थे। उनको उन्नीस सौ सत्तानवे में सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार एवं 2008 में भारत का दूसरा सबसे बड़ा असैनिक सम्मान पद्म विभूषण प्रदान किया गया था। चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद का जन्म एक अक्टूबर 1945 को उत्तर प्रदेश, भारत में हुआ था। वह एक वकील और राजनेता हैं। वह भारत के चौदहवें और राष्ट्रपति हैं। रामनाथ कोविंद 25 जुलाई 2017 को राष्ट्रपति बने और भारतीय जनता पार्टी के सदस्य रहे।
राष्ट्रपति बनने से पहले वह बिहार के पूर्व गवर्नर थे। राजनीतिक समस्याओं के प्रति उनके दृष्टिकोण ने उन्हें राजनीतिक स्पेक्ट्रम में प्रशंसा दिलाई। एक राज्यपाल के रूप में उनकी उपलब्धियाँ विश्वविद्यालयों में भ्रष्टाचार की जाँच के लिए न्यायिक आयोग का निर्माण करना था। वे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति बनी। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को ओडिशा के मयूरभंज जिले के उपरबेड़ा गांव में एक संथाली आदिवासी परिवार बिरंची नारायण टुडू के घर हुआ था। वह झारखंड की पूर्व राज्यपाल रही हैं। उन्हें वर्ष 2007 में ओडिशा विधानसभा द्वारा सर्वश्रेष्ठ विधायक विधानसभा सदस्य के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। भारत के सभी राष्ट्रपतियों की सूची उन्नीस सौ सैंतालीस ट्वेंटी ट्वेंटी टू। राष्ट्रपति भारत में राज्य का प्रमुख होता है। उन्हें देश का प्रथम नागरिक माना जाता है। ये देश का सर्वोच्च संवैधानिक पद है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संघ की सभी कार्यकारी शक्तियां उसके द्वारा या तो सीधे या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से निष्पादित की जाएंगी। निर्वाचक मंडल भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है। राष्ट्रपति का चुनाव संसद और राज्य के विधानमंडल के चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। निर्वाचक मंडल भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है और इनके सदस्यों का प्रतिनिधित्व अनुपातिक होता है। उनका वोट सिंगल ट्रांसफरेबल होता है और उनकी दूसरी पसंद की भी गिनती होती है। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बिना भारत में कोई भी कानून लागू नहीं हो सकता है।